क्या हो रहा है सोचिए। बार बार जब यह सवाल उठाया जाता है कि यह कट्टरपंथ के बारूद पर है इंडिया, जब अब सोचिए एक और चीज को बहुत ध्यान से समझिएगा, यहाँ कट्टरपंथ के खिलाफ महसा के समर्थन में लोग हैं सड़कों पर, यहाँ रूपाली के समर्थन में कोई नहीं है। सोचिए, गला काट दिया गया, बुर्का ना और रूपाली हैं, इन्होंने शादी की मोहम्मद इकबाल से, तीन साल पहले शादी हुई, अब इसको पकड़ भी लिया गया है मोहम्मद इकबाल को। अच्छा मुझे बताया जा रहा है मोहम्मद इकबाल को गिरफ्तार कर लिया गया है। यहां बुरके के लिए गला काट, मेरे साथ तारिक फतेह जुड़ गए, एक मिनट, तारिक तारिक फतेह मेरे साथ इस वक्त लाइव है, सीधा मेरे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं। यहां पर स्टूडियो में मेरे को पीएफआई पर डिबेट करनी थी, लेकिन ये breaking न्यूज मुझे अभी मिली है, हैरान कर दिया इस खबर ने मेरे को, इसलिए तारिक फतेह को अभी मैंने रिक्वेस्ट करी जुड़ने के लिए। तारिक फतेह साहब हैं, शिवम मेरे साथ हैं और जवाद साहब मेरे साथ हैं, लेकिन तारिक फतेह सबसे, लेकिन तारिक फतेह मैं आप ही से शुरू कर रहा हूं। भारत, ये मतलब भारत में बुर्का ना पहनने पर गला काट दिया रूपाली का मोहम्मद इकबाल ने।
जी।
रूपाली ने मोहम्मद इकबाल से शादी की और मोहम्मद इकबाल ने गला काट दिया क्योंकि मुस्लिम रीति रिवाज नहीं मान रही और बुर्का नहीं पहन रही थी। तीन साल बाद तारिक फतेह,
क्या कहें सर, ये तो ये तो ऐसा लग रहा है कि बद से बदतर होती जा रही है सोच मेरी कम्युनिटी की, कि अगर उनसे कुछ पॉजिटिव चीज़ नहीं होती है तो वो अपनी कमज़ोरी को अप औरतों पे निकाल रहे हैं। और मैं क्या कह सकता हूँ, ये कहाँ से बुर्का आ गया, ये किसने कह दिया कि बुर्के में रखो औरत को, ये किस टाइप का इस्लाम आ गया इस हिंदुस्तान में कि हैरानी होती है कि हमारी जो दादियां नानियां थीं जिन्होंने बुर्का नहीं पहना, आज वो उनकी पोतियां और दरपोतियां को मारा जा रहा है कि वो बुर्का नहीं पहन रही। ये मुसलमान मर्दों को प्रॉब्लम क्या है? ये जाके डॉक्टर से अपने आप का इलाज करवाइए, औरतों को क्यों मारते हैं? जाके कहें कि भैया हमारा दिमाग ख़राब हो रहा है, हम औरत का बाल देखते हैं तो हमारी वहशत आ जाती है। This is a medical problem.
लेकिन सर मुझे मुझे हैरानगी इस चीज की ज्यादा है तारिक फतेह जी, ईरान में गुस्सा है, महसा का मर्डर हुआ हिजाब ना ठीक से पहनने पर, लेकिन वहां लोग सड़कों पर है।
हर जगह गुस्सा है,
यहां तो रूपाली का गला गला काट दिया, बुरके ना, यहां कोई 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 वो ही नहीं है, यहां नॉर्मल हो गया मुझे लग रहा है सर, तन से जुदा अब ना इंडिया में नॉर्मल होता जा रहा है सर।
कुछ कुछ नहीं होगा। आप ही का, आपकी की जबान है, आप ही का शेर है, पूरा उसके रिदम है, लोग सड़कों पे नारे लगाते हैं। जिन्होंने नारे लगाए थे उनको किसी को बंद किया आपने? ये तो हेट सड़क पे आ गई। इस आप आपके पीनल कोड में है डेथ थ्रेट देने की, क्रिमिनल लॉ में है ये कि आप जब थ्रेट करते हैं किसी को कि मैं आपको मार दूंगा तो there is a provision in the Indian criminal code कि उसके ऊपर केस किया जाए थ्रेटनिंग डेथ।
तो खुली छुट्टी है, जहाँ पे भी जुलूस निकालें, कानपुर में निकालें, बंबई में निकालें, जीते और सबकी मर्जी है, गुंडागर्दी है, वो चल रही है।
और हैरानगी इस चीज की है शिवम, एक कमेंट में आपका बिना सब बहुत बड़ा पैनल है, मुझे पीएफआई पर डिबेट करनी है, लेकिन मेरे को लग रहा है इस खबर को बताना बहुत जरूरी है।
एक मौका
शिवम, मेरे को तो हैरानगी है जितने, अब मैं पीएफआई की, चलिए पीएफआई है, जितने संगठन हिजाब के समर्थन में सड़कों पर आ सकते हैं, बुरके की वजह से गले कटने के खिलाफ लोग सड़कों पर नहीं आएंगे। अब कोई नहीं सड़कों पर आएगा कि बच्ची का, रूपाली का गला काट दिया मोहम्मद इकबाल ने बुर्का ना पहनने की वजह से, और कोई नहीं आएगा सड़कों पर।
नहीं, इसमें तो नहीं, मैं तो ये एक और चीज पूछना चाहता हूं। आपने अमन जी कहा कि ये कल सुबह की खबर है, कल रात की, कल कल रात दस बजे की खबर है, आज रात के आठ बज चुके हैं, मीडिया में भी खबर कहां है ये?
नहीं, कल रात, कल कल रात दस बजे सोमवार,
एक चीज बताइए, आपको याद होगा जब वो बुर्का क्लैड को लेकर जो स्कूल में हंगामे हुए थे, उस बात को किस तरीके से इस देश में हंगामा शेरनी बताया गया था।
शेरनी, अब ये शेर शेरनी है ना भाई, ये शेरनी है जिसने बुर्का नहीं पहना,
अल, हाँ, अल जवाहिरी ने तक ने उसकी तारीफ की थी, कांग्रेस के विधायकों ने उसको मोबाइल फोन गिफ्ट किए थे, अल जवाहिरी ने तारीफ की थी, उसकी इतनी बड़ी बात थी।
अल जवारी ने तारीफ करी थी। हाँ
लेकिन रूपाली है, रूपाली है, आई रिपीट my self, तो कोई बात नहीं करेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से, क्योंकि रूपाली है तो मरती कटती रहती है। और सर तन से जुदा की बात जहां तक है, कल ही एक हनफी नाम की महिला को छह गोलियां मारकर ईरान में हिजाब के समर्थन में वो थी, हिजाब के खिलाफ वो थी, मौत के घाट उतार दिया वहां की सरकार ने। हालात तो यहां पर भी अगर आप देखें तो लोग चाहे मतलब दुनिया में कोई भी देश हो, और अगर इस संगठन इस मत के लोग हैं, उनका जो एक्टिविटीज है वो मतलब ऑलमोस्ट सेम ही है। हम डेमोक्रेटिक जरूर हैं, लेकिन रूपाली का तो यहां भी यही हाल हो रहा है। हम डेमोक्रेटिक जरूर हैं, ईरान में भी यही हाल हो रहा है, वो तो डेमोक्रेटिक भी नहीं है।
नहीं सर, लेकिन भाई, लेकिन शिवम भाई भारत, शिवम भाई भारत ईरान में फर्क है ना कुछ। मेरे साथ रॉ के पूर्व officer R S N Singh sir, माफी के साथ मुझे पीएफआई पर सवाल पूछना था आपसे, लेकिन एक कमेंट मैं आपका चाहूंगा सर इस पर।
बिल्कुल है, लेकिन लोगों में नहीं है।
मतलब हम ईरान, ईरान और भारत में फर्क है ना सर। ईरान में चलिए हिजाब नहीं पहना तो मर्डर हो गया महसा का, यहां बुर्का नहीं पहना तो रूपाली का गला काट दिया मोहम्मद इकबाल ने। आर एस एन सिंह
नहीं नहीं, भारत भारत के मुसलमान और नहीं, भारत के मुसलमान और पाकिस्तान के मुसलमान और ईरान के मुसलमान में कोई फर्क नहीं है सर। इनफैक्ट सारा जो नैरेटिव है हिंदुस्तान से जाता है, देवबंद से जाता है, बरेलवी थॉट यहाँ से जाती है। We are the biggest exporters of jihadism, इतना भी मैं आपको बता रहा हूँ। चाहे वो अहले हदीस हो, बरेलवी हो, जो पाकिस्तान में सर तन से जुदा, ये नारा, ये आप क्या सोचते हैं कि इनका ओरिजिनल नारा है सर तन से जुदा? ये तो अभी शुरुआत हुई है ना पाकिस्तान में। और ईरान में, ईरान में आपको मालूम है कि क्या, क्या हो रहा है, तो इनका अपना भी दिमाग नहीं है। और नाम है मोहम्मद इकबाल, ठीक है ना। तो मोहम्मद इकबाल कई तरह के हमारे हिंदुस्तान में पैदा हुए थे।
एक वो भी मोहम्मद इकबाल था, वो नालायक, जिसको बहुत बड़ा पोइट कहते हैं, जिसने पाकिस्तान बनवाया। और इन सब में एक बात कॉमन है, ये सब रिसेंट कन्वर्टीज है। तो हमारे यहाँ कहते हैं ना कि नया मुल्ला ज़्यादा प्याज खाता है तो यहाँ यहाँ वो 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 प्याज ज़्यादा खाता है और सर भी उतना ही जल्दी काटता है वो, क्योंकि उसे प्रूव करना है, उसे प्रूव करना है। उस दिन आपके चैनल पे मैंने यही बात कही थी कि दुनिया में अगर आप ये सरफिरे अगर सरफिरों की ले लें जिहादियों की तो आपको सबसे ज़्यादा इस सब कॉन्टिनेंट में मिलेंगे। इतने गंदे सरफिरे आप, आपने देखा जो ब्रिटेन में अभी हुआ है, वो सरफिरे कौन थे? इसी सब सब कॉन्टिनेंट के थे। और आपको, आप कह रहे हैं कि हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान साहब कोई गजवाए हिंदी है ना, गजवाए फ्रांस तो नहीं है ना, गजवाए ब्रिटेन तो नहीं ना, ये बार बार ये बात कहता हूँ। तो आपने ये बार बार ये ना मेरे सामने कोई कृपया संविधान की दुहाई ना दे, क्योंकि हर मुसलमान से मैं पूछूँगा कि तुम ये बोलो कि शरीयत सर्वोपरि है या संविधान सर्वोपरि है, पहले इसका ना तब ये मेरे से ये सवाल पूछना आप लोग कभी। तो इसमें आपको हैरानी है, आपने पीएफआई के आपने पीएफआई के रेट्स नहीं देखे?
भैया जवाब एक मिनट एक मिनट let him complete complete कर लीजिए आप।
कितनी बड़ी फ़सल, कितनी बड़ी फ़सल, जहाँ देखो आसाम में कटा वहाँ रिच हार्वेस्ट, बिहार में रिच हार्वेस्ट, यूपी में रिच हार्वेस्ट, महाराष्ट्र में रिच हार्वेस्ट, केरला में रिच हार्वेस्ट, और फिर आप लोग बोलते हो कि this is a very diverse country, ये बड़ी विविधताओं से भरा देश है। सर कहाँ चला जाता है ये विविधताओं वाला देश है? और कब था ये विविधताओं वाला देश? केरल का, केरल का जिहादी और कश्मीर का जिहादी और गो।